हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं mstock के बारे में, जो कि एक ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म है जो मिराई एसेट ने लॉन्च किया है, जो कि एशिया के one of the largest financial service providers हैं। सबसे बड़े फीचर इसका जो है वो है mtf या ई मार्जिन, जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। mtf feature के अंदर बेसिकली होता क्या है, mtf एक ई मार्जिन है जो कि एक्सचेंज अप्रूव्ड एक प्रोडक्ट है, जिसके अंदर ये प्रॉब्लम आपकी एलिमिनेट हो जाती है कि जो इनसफिशिएंट फंडिंग वाली प्रॉब्लम होती है जब आप एक Delivery ट्रेड प्लेस करते हो, वो इशू को ये सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, जिसमें अप टू 80% तक की ये फंडिंग प्रोवाइड करते हैं 700 से ज़्यादा स्टॉक्स के अंदर। तो इससे फायदे क्या होते हैं, सबसे पहली चीज़ की जो ये एनुअल इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं mtf के अंदर, वो इंडस्ट्री के अंदर one of the lowest interest rate है, और उसके साथ आपको दूसरे भी बेनिफिट्स ये प्रोवाइड करते हैं जिनके बारे में आज हम बात करेंगे, जैसे कि आपका रिटर्न का पोटेंशियल इंक्रीज हो जाता है इनके mtf feature के थ्रू, बेनिफिट हो जाता है आपका प्राइस मूवमेंट से क्योंकि आपने कम पैसों में ज़्यादा स्टॉक इसके अंदर बाय किए हैं, साथ ही साथ आपका जो परसेंटेज रिटर्न कैपिटल होता है वो आपका इंक्रीज हो जाता है। अब कुछ ऐसे रीजंस जिसमें आप mstock को प्रीफर कर सकते हो कंपेयर टू अदर mtf या अदर ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म्स, तो कुछ ऐसे फीचर्स जो mtf के हमें देखने को मिलते हैं वो है सबसे लोएस्ट इंटरेस्ट रेट। अगर फंडिंग वैल्यू 10 लाख तक की है तो सबसे कम फंडिंग रेट आपको 9.5%, 9.49% तक की देखने को मिलती है। इसी के साथ 10 लाख से 25 लाख तक के जोन में आपको 8.99% तक की फंडिंग रेट देखने को मिलती है। साथ ही साथ 25 लाख से अबव अगर आपकी फंडिंग वैल्यू जाती है तो आपको 7.99% पे इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट मिल जाती है। इसी के साथ एक बार हम कैलकुलेटर पे जाकर के देखते हैं कि जिस तरह से बाकी ब्रोकर्स हमें 14 टू 18% तक चार्ज करते हैं पर एनम इस चीज के लिए, तो उससे हमें कितना बेनिफिट या कितना अमाउंट आपका सेव होता है इन चीजों को यूज करके। सबसे पहले अगर हम मान लेते हैं कि हमारा एक्सपेक्टेड ईयरली टर्नओवर 50 लाख का है फॉर एग्जाम्पल, तो अगर 50 लाख का हम टर्नओवर यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली लेकर के चलते हैं, साथ ही साथ हम मान लेते हैं कि जो करंट ब्रोकर है वो अप्रॉक्सीमेटली आपका 12% इस टाइम पे चार्ज कर रहे हैं, सब्सक्रिप्शन अमाउंट मान लेते हैं कि वो भी आपको जीरो ही प्रोवाइड कर रहे हैं, और नंबर ऑफ ऑर्डर्स मान लेते हैं कि आप 150 या 100 मान लेते हैं ऑर्डर्स आप प्लेस करते हो ईयरली, और जो ब्रोकरेज है आपकी वो पर ऑर्डर 20 रुपीज की चार्ज हो रही है। ऐसे में जो करंट आपका ब्रोकर है जो 12% पे दे रहा है, 20 रुपीज ब्रोकरेज चार्ज कर रहा है, उसकी इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट आपकी 12.05% निकल के आ जाती है। साथ ही साथ एनुअल इंटरेस्ट का जो आपका अमाउंट है वो 4,80,000 निकल करके आ जाता है। साथ ही साथ आपको ट्वेंटी थाउजेंड, टू थाउजेंड की ब्रोकरेज भी वहां पे चार्ज हो जाती है, यानी नेट नेट आपका अमाउंट 4,82,000 का आपकी कॉस्ट वहां पे mtf की पड़ जाती है। इसी के साथ अगर हम mstock की फैसिलिटी के अंदर देखते हैं तो वहां पे आपका इंटरेस्ट अमाउंट काफी ज्यादा कम है, 3,19,000 का ही है। ब्रोकरेज और सब्सक्रिप्शन अमाउंट वहां पे पूरी तरीके से आपका जीरो है, पूरी तरीके से फ्री है। तो ऐसे में जो आपका टोटल एक्सपेंस निकल करके आता है वो सिर्फ और सिर्फ three lakh nineteen thousand six hundred निकल करके आता है, जो कि ओरिजिनल ब्रोकर यानी प्रीवियस ब्रोकर से जो कि फोर लाख एटी थाउजेंड या उससे ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा कम आपको देखने को मिलता है। तो ऐसे में one lakh sixty two thousand तक की आपकी सेविंग्स हो जाती है mstock को यूज़ करके। इसी के साथ अगर mstock के दूसरे कुछ अच्छे फीचर्स की हम लोग बात करें तो जो सबसे लोएस्ट इंटरेस्ट रेट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो तो बहुत बढ़िया फीचर है ही। साथ ही साथ जो प्लेजिंग होती है शेयर्स की, mstock के अंदर आप प्री प्लेज कर सकते हो, यानी पहले से प्लेज करके रख सकते हो, कंपेयर टू इंडस्ट्री जिसमें आपको पोस्ट प्लेज करना पड़ता है और उसमें फिर आपके इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। प्लेजिंग के जो चार्जेस हैं mstock के अंदर वो सिर्फ ट्वेल्व रुपीज़ है, जबकि बाकी जगहों पर ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तक का चार्ज देना पड़ सकता है। होल्डिंग पीरियड जो आपको मार्जिन ट्रेडिंग से जो आपने बाई किया है स्टॉक्स, उनके अंदर जो होल्डिंग पीरियड है आप इसमें अनलिमिटेड होल्डिंग अपनी रख सकते हो। बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेस नहीं लेना है कि आपको मार्जिन की वजह से उनको सेल करना पड़ेगा। इसी के साथ इंडस्ट्री के अंदर आपको सिर्फ 365 डेज तक का ही होल्डिंग पीरियड देखने को मिलता है। इसी के साथ नंबर ऑफ स्क्रिप्ट्स की अगर हम बात करें तो 700 प्लस यानी 700 से भी ज़्यादा ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके अंदर MTF facility mstock provide करते हैं, जबकि इंडस्ट्री के अंदर ये फीचर 200 से 900 स्टॉक्स में, यानी जनरली आपको ये काफ़ी कम स्टॉक्स में देखने को मिलता है ये फीचर। परसेंटेज ऑफ फंडिंग की कितना अमाउंट mstock अपने MTF के थ्रू आपको फंडिंग प्रोवाइड करेंगे, तो इंडस्ट्री में जहां पे आपको 50 टू 70% ही देखने को मिलता है, MTF के थ्रू mstock आपको 80% तक ये फंडिंग प्रोवाइड कर देते हैं। सब्सक्रिप्शन चार्जेस की अगर हम बात करें तो mstock में बिल्कुल जीरो सब्सक्रिप्शन आपके चार्जेस हैं, जबकि इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो वहां पे आपको 10,000 तक सब्सक्रिप्शन के ही चार्ज देने पड़ सकते हैं। हिडन चार्जेस की अगर हम बात करें तो mstock आपको किसी भी तरीके से कोई हिडन चार्ज नहीं लेता है आपसे, जबकि इंडस्ट्री में काफ़ी सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो लो इंटरेस्ट रेट लगा लेते हैं आपके सब्सक्रिप्शन चार्जेस पर, होल्डिंग पीरियड और इंटरेस्ट पीरियड भी आपका अलग अलग कर देते हैं। इसी के साथ जीरो ब्रोकरेज की अगर हम बात करें तो mstock में आपका पूरी तरीके से जीरो ब्रोकरेज रहता है जब आप MTF के थ्रू स्टॉक्स को बाय करते हो, जिसमें आपको जीरो ब्रोकरेज देना पड़ेगा। थ्री क्लिक आपका बहुत ही सिंपल प्रोसेस इसमें रहता है, जिसमें थ्री क्लिक्स के अंदर आप अपना MTF क्लेम कर सकते हो। क्लियर ट्रैकिंग आपको देखने को मिलती है, जिसमें एक ही जगह पे आप अपनी सारी MTF पोजीशंस को आराम से ट्रैक कर सकते हो ऐप और वेब, वेब एप्लीकेशन के अंदर। इसी के साथ इंटरेस्ट ऑन नेट डेबिट, यानी जितना आपका नेट डेबिट रहता है उस पर आपका इंटरेस्ट रेट चार्ज होगा, अदरवाइज चार्ज नहीं होगा। इसी के साथ अगर हम बात करें कि कुछ लोगों को सवाल हुआ कि MTF को mstock के ऊपर यूज कैसे करना है, उस पर स्टॉक्स बाय कैसे करने हैं MTF use करके, तो जब आप mstock में जाओगे तो आपको स्टॉक को सेलेक्ट करना है बहुत ही सिंपली। उसमें आपके list of more than 700 stocks है, जिसमें से आप चूज कर सकते हो कौन से स्टॉक में आप जाना चाहते हो। आप ई मार्जिन के ऑप्शन को सेलेक्ट करिए। आप जैसे ही ई मार्जिन के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे आप अपनी क्वांटिटी वगैरह वहां पे डिफाइन कर सकते हैं। Pre pledging of the stock को आपको ऑप्शन मिलता है, जहां पे आप अपने स्टॉक को पहले से प्लेज करके वहां पे रख सकते हो। प्लेस द बाय ऑर्डर, जैसे ही आपने ये सारी चीजें कर ली, अब बहुत ही सिंपली आप अपना बाय ऑर्डर प्लेस कर दो, तो विद इन थ्री क्लिक्स आपका ये प्रोसेस पूरा हो गया।
इसके बाद बाय करने के बाद आप अपनी पोजीशन को आराम से मॉनिटर करिए, उसको ट्रैक करिए कि कब आपको एग्जिट करना है, कब आपका टारगेट स्टॉप लॉस आता है, और जब आपको सही लगता है आप अपने पोजीशन से एग्जिट सिंपली कर सकते हैं। तो ये बेसिकली फीचर्स हैं सारे mtf के जो आपको देखने को मिलते हैं mstock के थ्रू। एंड mstock का सबसे बड़ा फायदा यही है कि एक तो ट्रस्टेड ब्रांड है मिराई एसेट, जो कि बहुत ही बड़ा Mutual Fund इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी नोन ब्रांड, काफ़ी फेमस ब्रांड है, उसका आपको ट्रस्ट देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपके ब्रोकरेज या जो एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा आपके अमाउंट सेव हो जाते हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो जल्दी से लाइक का बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और mstock की जो भी लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.